नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है सत्येंद्र और आज मैं आपके साथ शुरू करने जा रहा हूँ Spoken English Course. जी हाँ दोस्तों, ये फर्स्ट लेसन है और ये जो मेरा Spoken English Course है इसमें मैं आपको बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल ए बी सी डी से ही आपको English सिखाने की कोशिश करूँगा। The way I have learn this language, I want teach you in the same manner. Well दोस्तों, मैं English बोल के आपको ये नहीं जताना चाह रहा कि मुझे भी English आती है, लेकिन बीइंग एन English टीचर मुझे ये पता होना चाहिए कि हाँ मैं कब बोल रहा हूँ, कैसे बोल रहा हूँ। अगर आपने देखा हो, मैं बिना सोचे English बोल पा रहा हूँ। मेरी भी हिंदी है, वो फर्स्ट लैंग्वेज है आप सब की तरह, लेकिन English जो है वो हमारी सेकंड लैंग्वेज है। तो इसको सीखने के लिए हमें क्या ज़रूरी है क्या नहीं, हम चाहे कितना भी ग्रामर की बुक्स पढ़ लें, चाहे हम कितना भी टेंसेस के रट्टे मार लें, फिर भी हम ये नहीं सीख पाते। हमारे पास वोकेबलरी होती है हज़ार वर्ड्स की, लेकिन उसको यूज़ में कैसे लेकर आएँ। कई मेरे दोस्त कहते हैं कि हम शुरू से शुरू करना चाहते हैं, पहले हम टेंसेस पढ़ेंगे, फिर हम पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ेंगे, फिर हम सारी चीज़ें पढ़ के उसके बाद बोलना शुरू करेंगे। क्योंकि जब बोलोगे तो आप सही बोलना चाहते हो, गलत बोल के अपना मजाक नहीं उड़वाना चाहते। लेकिन दोस्तों, कुछ बेसिक्स English लैंग्वेज के हमको सीखने पड़ेंगे ताकि हम English को समझ सकें और English को बोल सकें। वेल, आज का ये जो ये लेसन है मैं बिल्कुल ए बी सी डी से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो प्लीज़ ध्यान दीजिए बिल्कुल शुरुआत से। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक्स की। इसको बिल्कुल आराम से, बिल्कुल शांति से समझिए, जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपको बहुत टाइम देना पड़ेगा English के लिए। All of a sudden overnight आपको कभी भी English नहीं आ सकती, रातों रात कोई भी नहीं सीख पाता। मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन कैसे करनी है, सही तरीका क्या है, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ आज। वेल, जब हम बेसिक्स की बात करते हैं, कोई भी हम लैंग्वेज जब सीखना शुरू करें, हमें पता होना चाहिए कि उस लैंग्वेज के लेटर्स क्या हैं, उसके अक्षर क्या हैं। तो जैसा कि आप सब जानते होंगे, मुझे बताने की भी ज़रूरत नहीं है कि ए बी सी डी जेड तक सबको पता है, छोटे बच्चे से लेके बड़े को सबके पता है, तो इस पे टाइम वेस्ट हम नहीं करना चाहेंगे। Okay, A for apple, B for boy, ये आप कहीं भी देख सकते हैं, इस पे, अ, टाइम वेस्ट नहीं करना। नेक्स्ट, जब हम बात करते हैं अल्फ़ाबेट की, तो ये हमारे सारे अल्फ़ाबेट्स हैं, ये सारे हमारे क्या हैं, अल्फ़ाबेट्स। और ए बी सी डी ये हमारे सारे क्या हैं, ये हैं हमारे लेटर्स, ये हैं हमारे लेटर्स। ये 26 होते हैं, याद नहीं करना, सिर्फ एक बार देख लो। अब ए बी सी डी क्या होता है ये आपको पता है, good. Second, A B C D को हम दो हिस्सों में बांटते हैं, एक है कॉन्सोनेंट और एक होता है वावल्स। अब ये जो वावल्स हैं ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं हमारे English लैंग्वेज में। अगर आप English सीखना चाहते हैं तो ये आपकी पहली सीढ़ी है। आपको पता होना चाहिए कि वावल्स क्या होते हैं और क्यों पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी हम साउंड की बात करेंगे, जब भी हम आर्टिकल की बात करेंगे, ए, एन, द, दी, तो वो क्यों करेंगे और कैसे करेंगे, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत छोटी मिस्टेक्स हैं जो हम English में करते हैं। English सीखते टाइम, फर्स्ट टाइम बोलेंगे, ये छोटी छोटी मिस्टेक होंगी तो अच्छा नहीं लगेगा और ये चीज़ें कभी भी आप दूर नहीं कर पाएंगे। तो इनको अभी शुरुआत में समझ लीजिए। सबसे पहले है वावल्स। वावल्स का होता क्या है, ए ई आई ओ यू, बस ये सिर्फ पांच, ये पंजा, ये हाथ, सिर्फ ये याद रखना है, बाकी सब भूल जाओ, कोई ज़रूरत नहीं है इन सबको याद रखने की। ये कॉन्सोनेंट की खिचड़ी हमें काम नहीं आएगी। सबसे पहली चीज़ ए ई आई ओ यू, ये हमारी फाइव वावल्स हैं, फाइव लेटर्स हैं। तो हमको क्या याद रखना है, हमको सिर्फ ये जहन में रखना है, दिमाग में रखना है कि ये हमारी पांच साउंड आती है। तो ये जब हमारी साउंड आएंगी तो बस आपके दिमाग में एकदम से चीज़ें आएंगी धीरे धीरे प्रैक्टिस से कि ए कहाँ लगाना है, एन कहाँ लगाना है, द कहाँ लगाना है और उसको दी क्यों बोलेंगे वो मैं आगे आपको बताऊंगा। तो ये पांच चीज़ें आप याद रखिए, क्योंकि जब भी हम Spoken English शुरू करते हैं आपको English बोलनी सीखनी है, आपको लिखनी भी सीखनी है, वो एक अलग बात है, लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं बोलने की और उसके लिए हमको जो जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो आपको जाननी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले लेटर्स की हमने बात कर ली कि अल्फ़ाबेट होते क्या हैं, हो गया पक्का, गुड। ना उसके बाद देखिए, किसी भी भाषा में, किसी भी लैंग्वेज में जो लेटर्स होते हैं उन्हीं से वर्ड्स बनते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं डब्लू, तो ये हमारा एक कॉन्सोनेंट है, ये अल्फ़ाबेट में आता है, आपका ये लेटर हो गया। अब इससे मैं एक वर्ड बनाता हूं, विच। विच का मतलब होता है चुड़ैल, भूतनी जिसको हम बोलते हैं। तो लेटर से ही वर्ड बनेगा ना, और जब वर्ड्स हमको पता होंगे, कुछ वर्ड्स का कॉम्बिनेशन जो एक मीनिंगफुल सेंस हमको दे, उसको बोलते हैं sentence. She looks like a witch. वैसे कभी इसको किसी को कहना नहीं है, ऐसे पिटाई हो जाएगी, लेकिन सेंटेंस, ये एक पूरा सेंटेंस बन गया कि वो एक भूतनी की एक वो एक चुड़ैल की तरह दिखाई देती है, ठीक है। सिर्फ मजाक है, सीरियस नहीं होना। तो लेटर से हमारा क्या बना, वर्ड बना। वर्ड से हमारा क्या बनता है, सेंटेंस बनता है। और सेंटेंस से अगर मान लो आपकी किसी से बात होने लगे इस टॉपिक के ऊपर कि विचक्राफ्ट क्या होता है, जो भूतों वाली चीज़ें होती हैं ये क्या होती हैं, आपको कोई स्पीच देनी हो, आपको कोई आर्टिकल लिखना हो या कोई बात करनी हो किसी से, तो आपकी क्या वो बन जाएगी, स्पीच। तो जितने भी आप सेंटेंसेस बोलेंगे वो आपकी क्या बनेगी, स्पीच, और तभी आप English में एक दूसरे से बात करना शुरू कर पाएंगे। तो दोस्तों, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से कोशिश की है कि मैं आपको इस टेबल से समझा सकूं कि English की शुरुआत हम कैसे करें। वेल, सबसे पहले मेरे सभी दोस्तों के लिए आई का मतलब मैं, कई दोस्त ऐसे भी होंगे जिनके लिए शायद ये चीज़ें भी मुश्किल होती हों बोलते वक्त। सो एक बार थोड़ा सा इसको समझ लीजिए।
आई, जब भी आप खुद के बारे में बात करें, कोशिश करें कि आपका जो सेंटेंस है उसकी शुरुआत कैसे हो, आई से हो। जो टाइप ऑफ सेंटेंस है उसके बारे में हम बाद में जाएंगे, वो बाद के लेसन है। आज के लेसन के लिए सिर्फ शुरुआत के लिए इतना समझ लीजिए। खुद के बारे में बात करेंगे तो आई से शुरुआत करें। वह किसी भी लड़का लड़की, पेड़ पौधा, कुर्सी टेबल, किसी भी चीज़ के बारे में बात करें, कुत्ता बिल्ली, सबके लिए आप क्या लगाएंगे, इट लगाएंगे। अगर आपको जेंडर पता है किसी का, आपका पालतू कुत्ता है तो आप ही या शी लगा सकते हैं। अब या तो आपका कोई दोस्त हो जिसका आपको नाम पता हो, या आप उसको सीधा क्या बोलेंगे, ही बोलेंगे। लड़की है तो शी बोलेंगे, नॉन लिविंग है तो इट बोलेंगे, या आपको नाम पता है तो नाम बोलेंगे। तो अगर आप कभी भी इन चीज़ों को देखें तो समझ जाएं कि शुरू कैसे करना है आपको। अब यू, यू अगर आप किसी को भी यू करके तुम मेरी बात सुनो, यू लिसन टू मी, समझ रहे हैं, तो ये सेंस जब एक बार आपको आ जाएगी ना, देखो शुरुआत करना हमेशा मुश्किल होता है, तो एक बार आपको इन चीज़ों से शुरुआत मिलेगी तो बाकी का सेंटेंस भी कभी ना कभी आप कंप्लीट कर ही लेंगे। अब तुम का मतलब होता है यू, तो जब भी आपको किसी से बात करनी हो, किसी को कुछ कहना हो, आप अपना सेंटेंस में क्या जोड़ सकते हैं, यू। अब वे सब या वे, अग-, अगर आपको किसी ग्रुप की बात करनी हो, अगर आपको अपने दोस्तों के बारे में बात करनी हो कि सब के सब राक्षस हैं, they are monsters, all of them are monsters, तो आप ये चीज़ें कह सकते हैं। They means way, okay, they are not good people, वो अच्छे लोग नहीं हैं, stay away from them, so वो भी दे के साथ ही आएगा। तो ये दे का मतलब होता है वे सब। नाउ वी, वी का मतलब हम, we are a family. Now we are a family, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं आप सब इस फैमिली का एक हिस्सा हैं, तो वी आर अ फैमिली। अब देखिए हम बात करते हैं, कभी भी सेंटेंस हम बोलेंगे तो या तो हम प्रेजेंट की बात करेंगे, या हम पास्ट के बारे में कुछ बताएंगे, या हम आने वाले समय यानी फ्यूचर की बात करेंगे। तो जब भी आपको प्रेजेंट के बारे में बात करना हो तो आप ये चाहे आप नोट कर सकते हैं या आप सिंपल तरीके से समझ सकते हैं। बहुत ही बेसिक पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं। आई के साथ हमेशा प्रेजेंट में क्या आता है, या तो एम आएगा या हैव आएगा, एम आएगा या हैव आएगा, तो इसको ध्यान रखिए आप थोड़ा सा। ही शी इट, किसी दूसरे के बारे में जो एक है उसके बारे में जब हम बात करेंगे तो या तो इज आएगा या हैज आएगा। देखिए इसमें मज़े की बात यह है कि सिंगल कोई भी हो उसके बारे में बात करो तो कहीं ना कहीं नाम में उसके इज जरूर आएगा, ठीक है। जब सवाल उससे पूछेंगे तो डू या डज आता है, वो हम टाइप ऑफ सेंटेंसेस में करेंगे, ओके। तो चिंता मत कीजिए, सब होगा। अब तुम के बारे में बात करें, उनके बारे में बात करें, हमारे बारे में बात करें, तो सबके लिए आर और हैव। देखिए बहुत ही सिंपल है, आपको सिर्फ लाइफ में एक बार इस चीज़ को थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, दोबारा आप ये मिस्टेक कभी भी नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको ये कहना हो कि वो एक क्रिकेटर था, ही वॉज अ क्रिकेटर, तो आपको पता है कि पास्ट के बारे में बात कर रहे हैं, तो वह एक है तो ही लगाओगे, ठीक है। वो अच्छी गायिका थी, she was a good singer. तो आपको ये पता है ऑल ऑफ अ सडन आपके दिमाग में आ जाएगा कि वह लड़की है तो उसके लिए शी लगाना है। ओके, अब पास्ट, पास्ट के बारे में जब भी बात करें, भूतकाल के बारे में, तो हम लिखेंगे आई के साथ हमेशा वॉज आएगा। ओके, अगर इनमें एक्सेप्शंस हैं, मैं मना नहीं करता कि एक्सेप्शन नहीं है और ये रूल पक्के हैं हंड्रेड परसेंट, लेकिन ये 90 परसेंट आपके अप्लाई होंगे और शुरुआत करने के लिए इनके अलावा आप कहीं भी नहीं जा सकते। इसके अलावा कोई चारा है ही नहीं आपके पास। कुछ कंडीशनल सेंटेंसेस हैं जिनमें आई के साथ वर आता है। What if I were the prime minister of India, आप समझ रहे हैं? तो वो चीज़ें मैं करवाऊंगा लेकिन वो बाद में आएंगी, पहले आप एटलीस्ट शुरुआत तो करेंगे बोलने की। अब आई के साथ हमेशा क्या आएगा, पास्ट की बात करेंगे वॉज आएगा। ही शी इट और नाम के साथ हमेशा क्या आएगा, वॉज या हैड आएगा। देखो जब भी आप पास्ट की बात करोगे इसमें भी आपका हैड आ जाएगा, ठीक है। तो आप इसमें ये सोच सकते हैं कि मेरे पास दो क्रिकेट बैट थे, I had two cricket bats. मेरे पास दो मार्कर थे, आई हैड टू मार्कर्स। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी कि आई के साथ या तो वॉज आएगा या हैड आएगा। ओके, अब ही she it के साथ भी वॉज आएगा या हैड आएगा। बाकी जो भी बच गया, तुम हो, वे सब हैं या हम हैं, कोई ग्रुप है, उसके साथ वर या हैड आएगा। अब दोस्तों फ्यूचर में आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी, इसमें सिर्फ विल और शिल शैल आ सकता है। अब मैं आपको ये इसलिए कह रहा हूँ कि विल सबके साथ आ सकता है, शैल सबके साथ आ सकता है, क्योंकि आज के दिन मॉडर्न English में ये आर नहीं दिख रहा है शायद, आज के दिन मॉडर्न English में आप हमेशा हर किसी सब्जेक्ट के साथ विल का यूज़ कर सकते हैं। कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे आई और वी के साथ पहले हम शैल का यूज़ करते थे, या हम सवाल पूछेंगे तो हम शैल का ही यूज़ करेंगे, लेकिन आप सब के लिए शुरुआत करने के लिए मैं समझता हूँ ये सब इनफ है और धीरे धीरे ही आपको शुरुआत करनी पड़ेगी English की। तो अगर आप ये इसको एक होमवर्क की तरह लेना चाहते हैं तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इन सबसे रिलेटेड कम से कम दो दो अगर आप सेंटेंसेस लिखें तो आपको नेक्स्ट क्लास में और भी मज़ा आएगा। तो दोस्तों इसी के साथ आज की क्लास में समाप्त करता हूं। अगर आपको ये क्लास मेरी पसंद आई हो प्लीज़ शेयर कीजिए इसको अपने दोस्तों के साथ, और मैं आपको गारंटी देता हूं कि जैसे English मैं सीख पाया हूं उसी तरीके से मैं आप सबको English सिखाने की कोशिश करूंगा। Okay, so thank you, keep learning, stay at home, take care, bye bye.